Dipa knitting channel में मैं आज आपको बहुत ही खूबसूरत और आसान शॉल अर्थात मफलर का डिजाइन लेकर आई हूँ। और ये देखने में जितनी सुंदर है, बनाने में उतनी आसान है, इसलिए मैं आज आपको Dipa knitting चैनल में बनाना बताऊंगी। और अभी तक Dipa knitting चैनल में नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिए इस तरह का आसान और यूनिक प्रोजेक्ट देखने के लिए, और पास का बेल आइकन जरूर प्रेस करिए आसानी से मेरे वीडियो पाने के लिए। आइए शुरू करते हैं आज ये सुंदर और आसान ladies के लिए मफलर अर्थात शॉल बनाने का वीडियो। देखिए इस तरीके से सर्कल बनाना है, सर्कल के पीछे धागा लेकर जाना है। अब देखिए थ्री पॉइंट टू फाइव नंबर का क्रोशे हुक ले रही हूँ और इस तरीके से आपको स्लिप नॉट बनाना है। देखिए स्लिप नॉट बनाने के बाद चेन डालने हैं, एक दो और ये तीन। देखिए तीन चेन डालने के बाद इस तरीके से लपेटने हैं और लास्ट वाले चेन में से आपको डबल क्रोशे बिने बेन लेना है। देखिए इस तरीके से बेनने हैं आपको। अब देखिए इसका ऊपर फिर तीन चेन, एक दो और ये तीन। अब फिर इस तरीके से क्रूस में धागा लपेटने हैं और एक और ये दो धागा है, इसी में से आपको फिर से दो बार बनाना है, एक बार फिर देखिए इस तरीके से लेकर जाना है और ये दो में से एक बनाना है। अब देखिए क्रूस में तीन लूप है, तीन लूप में एक साथ बनानी है। देखिए इसी बात को रिपीट करनी है, एक दो तीन चेन और फिर अब देखिए एक दो तीन, तीन से एक साथ डबल क्रोशे बिने बेल लेना है। देखिए इस तरीके से। अब इसका ऊपर एक दो तीन चेन, फिर देखिए इधर अब दो धागा है, इसी में से आपको दो बार बनानी है। देखिए इस तरीके से एक बार फिर लेकर जाना है, फिर ये दो है, दो में से इस तरीके से निकालनी है। अब देखिए क्रोशे में तीन लूप है, तीन लूप में एक साथ बनाना है। इसी बात को रिपीट करनी है, इसका ऊपर ये डिजाइन बनानी है, एक दो तीन चेन डालनी है। अब देखिए इधर तीन में से एक साथ डबल क्रोशे बिने बेल लेना है। देखिए इस तरीके से। अब इसका ऊपर एक दो और ये तीन चेन। अब देखिए इधर दो धागा है, इसी में से आपको दो बार बनानी है, एक बार फिर लेकर जाना है और फिर इन्हीं में से आपको एक बार फिर बनानी है। देखिए इस तरीके से। अब इस बात को रिपीट करनी है। देखिए दो तीन दो तीन दो तीन, इसी तरीके से आपको इसी बात को रिपीट करते हुए बनानी है। जितना लंबा बनाना चाहे उतना लंबा बना सकते हैं। देखिए मैं इधर दो बना रहे थे और तीन, दो तीन दो तीन दो, तीन, इसी तरीके से इसी बात को रिपीट करते हुए बनानी है आपको। और एक बात आपको ध्यान देना है कि आप जितना लंबा बनाना चाहे उतना लंबा बना सकते हैं, पर आपको ये शुरू में दो बनानी है। देखिए आप देख सकते हैं इधर दो और इधर तीन बनानी है आपको, ये बात आपको ध्यान देना है। और इसका ऊपर आपको देखिए छः चेन डालने हैं, एक दो तीन चार पाँच और ये छः। छः चेन डालने के बाद इस तरीके से लपेटनी है। अब देखिए ये होल है, आप देख सकते हैं इधर होल है, इसी होल में से आपको बनानी है एक बार, फिर लेकर जाना है दो बार, फिर लेकर जाना है तीन बार। इस तरीके से तीन बार बनाने के बाद अब क्रूस में चार लूप है, चार लूप में एक साथ बनाएंगे। देखिए इस तरीके से बनानी है आपको। अब देखिए इसका ऊपर चेन डालनी है, छः चेन, एक दो तीन चार पाँच और ये छः। छः चेन डालने के बाद एक बार लपेटेंगे और फिर इसी होल में से आपको फिर तीन बार बनानी है, एक बार, फिर से दो बार, फिर से तीन बार, इस तरीके से बनानी है। अब देखिए कुर्सी में चार लूप है, चार लूप में एक साथ बनाएंगे। अब देखिए इतनी बनाने के बाद अब ध्यान देकर देखिए इस तरीके से लपेटनी है और ये वाले छोड़कर अब ये वाले में से आपको बनानी है। देखिए इधर भी होल है, आप देख सकते हैं, इसी में से आपको फिर तीन बार बनानी है, एक बार, फिर से दो बार और एक बार और बनाएंगे। इस तरीके से तीन बार बनानी है। अब देखिए तीन में से एक साथ बनानी है, एक दो तीन चार पाँच छः, छः चेन डालनी है, फिर लपेटनी है एक बार और इसी होल में से फिर आपको तीन बार बनानी है, एक बार, दो बार और ये तीन बार, तीन बार आपको बनानी है। अब देखिए कुर्सी में चार लूप है, चार लूप में एक साथ बनाएंगे। देखिए इस तरीके से बनाएंगे। अब देखिए अब इसका ऊपर आपको इधर छोड़कर इसमें से आपको फिर तीन बार बनानी है, एक बार, दो बार, तीन बार, इस तरीके से बनानी है। अब देखिए चार लूप में से एक साथ निकालनी है। अब इसका ऊपर फिर आपको चेन डालनी है, छः चेन, एक दो तीन चार पाँच छः। अब देखिए ये वाले में से फिर आपको तीन बार बनानी है, एक बार, दो बार और ये तीन बार। इस तरीके से बनानी है। अब देखिए चार लूप में एक साथ। अब फिर देखिए ये वाली छोड़नी है, ये वाले में से आपको फिर बनानी है तीन बार, एक बार, दो बार और ये तीन बार बनानी है। और फिर एक साथ बनाएंगे। अब चेन डालनी है, एक दो तीन चार पाँच छः और फिर इसी में से बनानी है। देखिए इस तरीके से एक दो तीन बनाने के बाद एक साथ बनाएंगे। देखिए और फिर एक दो तीन चार पाँच और ये छः चेन और फिर इसी होल में से आपको बनानी है एक बार, दो बार और ये तीन बार। इस तरीके से तीन बार बनाने के बाद अब देखिए चार लूप है, चार लूप में एक साथ बनाएंगे। देखिए अब इसका ऊपर आपको फिर से डिजाइन बनाते हुए जाना है। ये वाले में से बनाएंगे एक दो तीन, तीन बार बनानी है। और इस तरीके से बनाने के बाद अब आपको फिर चेन डालनी है। छः चेन डालेंगे, एक दो तीन चार पाँच छः, छः चेन। फिर इसी में से आपको फिर तीन बार बनानी है, एक बार, दो बार और ये तीन बार। इस तरीके से बनानी है। अब देखिए क्रोशे में चार लूप है, चार लूप में एक साथ बनाएंगे। देखिए अब इस बात को रिपीट करते हुए बनानी है। अब देखिए इसमें से आपको फिर तीन बार बनानी है, एक बार, दो बार और ये तीन बार। इस तरीके से तीन बार बनाने के बाद फिर एक साथ बनानी है। इसी बात को आपको रिपीट करनी है।
फिर इधर छः चेन डालेंगे। देखिए छः चेन डालने के बाद इसी होल में से फिर बनानी है, एक बार, दो बार और ये तीन बार, अर्थात तीन बार बनानी है। और तीन बार बनाने के बाद एक साथ इसी बात को रिपीट करते हुए आपको बनानी है। मैं भी इसी बात को रिपीट करते हुए ये पूरी करती हूँ। इस तरीके से लेना है। फिर ये होल में से फिर बनानी है एक, दो और ये तीन। इस तरीके से तीन बनाने के बाद चारों में से एक साथ बनाएंगे। देखिए एक साथ इस तरीके से ये चार और चार में से एक साथ, फिर एक दो तीन चार पाँच और ये छः, छः बनाने के बाद इसी होल में से तीन बार बनाएंगे, एक बार, दो बार और ये तीन बार।
फिर एक साथ बनाएंगे चारों में से एक। देखिए इस तरीके से इसी बात को रिपीट करते हुए बनानी है। देखिए ये मैं एक बना चुकी हूँ इस तरह का, और इसी तरीके से मैं और बनाऊंगी। ये इसकी उल्टी साइड है और ये सीधी साइड, बहुत ही सुंदर डिजाइन है और आप जितना लंबा चाहे उतना लंबा बना सकते हैं, बहुत ही सुंदर है। अब देखिए फिर सर्कल बनाना है और सर्कल के पीछे जो धागा है ये आपको खींचनी है। इसमें मैं एक ही साइज का क्रोशे हुक ले रही हूँ और इस तरीके से आपको खींचनी है स्लिप नट बनाने के लिए। और देखिए स्लिप नट बनाने के बाद फिर इसमें आपको तीन चेन डालनी है। देखिए इस तरीके से चेन डालेंगे, तीन चेन, एक दो और ये तीन। अब देखिए आपको क्या करनी है, इतनी चेन डालने के बाद इस तरीके से लपेटनी है और लास्ट वाले चेन में से, ये लास्ट वाले चेन है इसी में से आपको डबल क्रोशे बिनाई बेन लेना है। देखिए इस तरीके से दो लूप में से निकालनी है, फिर से क्रोशे लेकर जाना है, फिर दो लूप से निकालना है। इस तरीके से डबल क्रोशे बिनाई, एक दो तीन, फिर तीन चेन डालने के बाद फिर एक बार क्रोशे में धागे लपेटने हैं। और देखिए इधर दो नजर आ रहा है, इसी में से आपको दो बार और बनाने हैं। देखिए एक फिर से लेना है और इसी दो में से और एक बार बनानी है। देखिए इस तरीके से। अब देखिए क्रूस में तीन लूप है, तीन में से एक साथ बनाएंगे। अब इसी बात को रिपीट करनी है। फिर देखिए तीन चेन डालनी है और फिर अब देखिए इसमें तीन लूप है, देखिए एक दो और ये तीन, तीन में से आपको डबल क्रोशे बिनाई बेन लेना है। देखिए इस तरीके से। फिर इसका ऊपर आपको तीन चेन डालनी है, एक दो और ये तीन। और फिर देखिए ये दो लूप से आपको दो बार बनानी है, एक बार और फिर से एक बार बनाएंगे, दो बार। इस तरीके से बनानी है। आपको इसी बात रिपीट करनी है। देखिए ये वाला डिजाइन इसका ऊपर डालेंगे। अब देखिए तीन लूप है, तीन लूप से आपको इस तरीके से बनाना है डबल क्रोशे बिनाई, एक दो और ये तीन चेन। अब देखिए क्रूस में दो लूप, एक और ये इन्हीं में से आपको दो बार और बनानी है।
देखिए ये और ये में से आपको दो बार और बनानी है, एक बार और ये एक बार, अर्थात क्रूस में तीन लूप और तीन में एक साथ। इसी बात को रिपीट करनी है इसका ऊपर। मैं भी इसी बात को रिपीट करते हुए दूसरी जितना साइज का बना रही थी उतना साइज का ये भी बनाती हूँ। और ये भी बनाने के बाद आपको फिर इसका जोड़ाई किस तरीके से करनी है ये मैं दिखाऊंगी। देखिए मैं इसमें ये दो बना रही हूँ और तीन दो तीन दो तीन दो तीन इस तरीके से बनाते हुए दूसरा जितना लंबा है उतना साइज का मैं बना रही हूँ। आप भी उसी साइज का बनाइएगा, सारी आपको एक ही साइज का बनानी है। और देखिए शुरू में आपको दो बनानी है और लास्ट में आपको तीन बनानी है, ये बात आपको ध्यान देना है। और देखिए इसका ऊपर आपको छः चेन डालनी है। अब देखिए एक दो तीन चार पाँच और ये छः। अब देखिए एक बार लपेटनी है। देखिए ये होल है, इसी में से आपको बनानी है। देखिए इस तरीके से एक, फिर इसी में से दो, फिर इसी में से तीन, इस तरीके से बनानी है। अब देखिए चार लूप है, चार लूप में से एक साथ बनाएंगे। देखिए इस तरीके से बनानी है। अब देखिए इसका ऊपर आपको फिर चेन डालनी है, एक दो तीन चार पाँच और ये छः, और छः चेन डालने के बाद अब इसी में से फिर आपको बनानी है। देखिए एक दो तीन बनाने के बाद एक साथ बनाएंगे फिर। अब इसका ऊपर आपको कोई भी चेन डालने नहीं है, ये छोड़नी है आपको। और ये में से आपको फिर से बनानी है, ये होल है इसी में से बनानी है। एक दो तीन, इस तरीके से आपको बनानी है। और फिर इसमें एक साथ बनाएंगे। देखिए इस तरीके से। अब देखिए एक दो तीन चार पाँच छः, इस तरीके से बनाने के बाद अब इसी में से फिर हम तीन बार बनाएंगे। देखिए इसी में से तीन बार बनानी है। तो देखिए ये होल है, इसी में बनाएंगे। एक दो और ये तीन, फिर चार लूप में से सारी में बनाएंगे।
फिर देखिए इस तरीके से लपेटनी है और ये वाले छोड़कर इस वाले में से फिर तीन बार बनानी है, एक बार, दो बार और ये तीन बार। इस तरीके से बनाने के बाद चारों लूप से एक साथ इस तरीके से निकालनी है। अब इसका ऊपर चेन डालनी है आपको, फिर से चेन, एक दो तीन चार पाँच छः। अब फिर देखिए इसी होल में से फिर आपको बनानी है एक बार, दो बार और एक तीन बार। इस तरीके से आपको बनानी है। अब देखिए कुरुस में चार लूप है, चार लूप में से एक साथ बनाएंगे। इसी बात को रिपीट करनी है, एक छोड़कर इसमें से फिर आपको बनानी है इसी तरीके से इसी बात को रिपीट करते हुए। देखिए तीन बार बनाने के बाद एक साथ फिर इसका ऊपर चेन, एक दो तीन चार पाँच छः। चेन डालने के बाद देखिए फिर इसी होल में से बनानी है तीन बार, एक बार, दो बार और फिर एक बार बनाएंगे तीन बार। इस तरीके से बनानी है और चारों लूप से एक साथ निकालनी है। इसी बात को रिपीट करते हुए बनानी है आपको। देखिए इस तरीके से बनाते हुए मैं लास्ट में आ रही हूँ। देखिए इधर मैं बना रही हूँ और इसमें मैं छोड़कर ये वाले में से फिर से बनाऊंगी, एक दो तीन बनाने के बाद अब चार में से एक साथ बनाएंगे। फिर आपको इसका ऊपर छः चेन डालनी है। देखिए अब एक दो तीन चार पाँच छः, छः बनाने के बाद इसी में से ये होल है, इसी में से बनानी है आपको एक दो तीन, इस तरीके से बनानी है तीन बार, फिर एक साथ बनाएंगे। और फिर इसका ऊपर आपको चेन डालनी है। देखिए इस तरीके से बनाने के बाद अब देखिए इसका ऊपर चेन डालनी है। देखिए तीन चेन डालने के बाद ये मैं काफ़ी सारे लंबे साइज का बना रही हूँ और इतनी बनाने के बाद ये वाले कनेक्ट करने हैं आपको। ये वाले कनेक्ट करने के लिए आपको तीन चेन डालने हैं इसका ऊपर, एक दो और ये तीन। तीन चेन डालने के बाद ये सीधी साइड है और ये देखिए ये इसकी सीधी साइड है, तो सीधी साइड इस तरीके से पलटना है। ये इसकी उल्टी साइड है, ये सीधी साइड आप देख सकते हैं। और इस तरीके से रखने के बाद अब देखिए ये वाले में से आपको कनेक्ट करने हैं इस तरीके से। और फिर देखिए इसी तरीके से इसी बात को रिपीट करते हुए बनानी है। तो एक दो तीन चेन डालनी है और ये तीन चेन डालने के बाद ये वाले में से आपको बनानी है। देखिए एक, दो और ये तीन, इस तरीके से आपको बनानी है और फिर एक साथ बनाना है। देखिए इस तरीके से। अब देखिए इतनी बनाने के बाद अब आपको क्या करनी है, अब इसका ऊपर फिर आपको इस तरीके से लेना है। अब देखिए ये वाले छोड़कर इस वाले में से फिर तीन बार बनानी है, एक बार, दो बार और ये तीन बार। इस तरीके से तीन बार बनाने के बाद चार में से एक साथ बनाएंगे। देखिए इस तरीके से बनानी है। अब इसका ऊपर चेन एक, दो, तीन।
अब देखिए ये वाले होल में से आपको सिंगल क्रोशे बनानी है। देखिए इस तरीके से। अब सिंगल क्रोशे बनाने के बाद एक, दो, तीन चेन और फिर तीन चेन बनाने के बाद इस तरीके से लपेटनी है और इसी होल में से आपको बनानी है। एक, दो और ये तीन, इस तरीके से आपको बनानी है और चार में से एक साथ बनाएंगे। देखिए इसी बात को रिपीट करते हुए बनानी है आपको। बहुत ही सुंदर डिजाइन बनकर आ रहा है। अब देखिए इतनी बनाने के बाद अब देखिए कुरुसे में एक बार लपेटनी है और इसी होल में से फिर बनानी है। एक, फिर से दो, फिर से तीन, इस तरीके से बनानी है। अब एक साथ बनाएंगे। इसी बात को रिपीट करने है। एक, दो, तीन, तीन बनाने के बाद आप देख सकते हैं इसका पीछे वाले ये वाले में से आपको कनेक्ट करने हैं। आप देख सकते हैं बहुत ही सुंदर डिजाइन बनकर आ रहा है। फिर एक, दो, तीन चेन बनानी है। फिर इधर आपको इसी तरीके से बनानी है, एक बार, दो बार और ये तीन बार, इस तरीके से बनानी है। और क्रूस में चार है, चार में से एक साथ बनाएंगे। इसी बात को रिपीट करते हुए आपको बनानी है।
अब देखिए इतनी बनाने के बाद लास्ट में आ रही हूँ और फिर आपको ये वाल में से फिर बनानी है एक, दो और ये तीन, तीन बार बनानी है। अब देखिए तीन बार एक साथ बनाएंगे। अब देखिए एक, दो, तीन चेन और फिर ये जो चेन है इसी में से आपको सिंगल क्रोशे बनानी है। देखिए एक, दो, तीन चेन, फिर इसमें इधर होल नजर आ रहा है।
और फिर इसी में से तीन बार बनानी है, दो बार और ये तीन बार। इस तरीके से बनाने के बाद तीन में से एक साथ। फिर से देखिए इतनी बनाने के बाद अब इधर आपको चेन डालनी है, एक दो और ये तीन। चेन डालने के बाद इसकी ऊपर वाली चेन में से आपको स्लिप स्टिच लगानी है। देखिए इस तरीके से। अब देखिए इतना रेडी हो चुका है ये। अब इसी तरीके से बनाएंगे, एक दो एक दो एक दो एक दो, इसी तरीके से इसी बात को रिपीट करते हुए आपको दूसरी बनानी है। अब इसमें भी मैं जितना दूसरा लंबा का बना रही हूँ और उतनी बना रही हूँ। और देखिए इसमें मैं दो बना रही थी और इसका ऊपर मैं तीन दो तीन दो तीन बनाते हुए लास्ट में तीन बना रही हूँ। देखिए लास्ट में तीन है, ये बात आपको ध्यान देना है। अब इसका ऊपर चेन डालनी है, छः चेन, एक दो तीन चार पाँच छः, छः चेन बनाने के बाद ये वाला छोड़कर इसमें से आपको फिर बनानी है ये वाले में से। देखिए इसमें एक दो और ये तीन। अब चार लूप है, चार लूप में से एक साथ बनानी है आपको इस तरीके से। अब देखिए इतनी बनाने के बाद अब इसका ऊपर चेन एक दो तीन चार पाँच छः, छः चेन डालने के बाद और फिर एक बार लपेटनी है और इसी होल में से बनानी है, एक बार दो बार तीन बार, फिर एक साथ बनाएंगे। फिर इसी तरीके से ये छोड़ने हैं और ये वाले में से बनानी है आपको, ये वाले में से एक दो और ये तीन, तीन बार बनानी है और फिर क्रूस में चार लूप है, चार लूप में एक साथ बनाएंगे। देख फिर से एक दो तीन चार पाँच छः, छः चेन डालनी है और इस तरीके से लपेटनी है। फिर इसी होल में से बनानी है एक दो तीन, इस तरीके से बनानी है। अब देखिए क्रूस में चार रुपये चार लूप में एक साथ बनाएंगे। इसी बात को आपको रिपीट करनी है।
फिर से एक, फिर से ये दो, तीन, इस तरीके से बनानी है। अब देखिए कुरुसी में चार हुए, चार में से एक साथ बनाएंगे। देखिए इतनी बनाने के बाद अब देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, छः बनाने के बाद इसी होल में से फिर से बनानी है आपको एक, दो, तीन, इस तरीके से बनाना है। फिर कुरुस में चार हुए, चार में से एक साथ बनाएंगे। इसी बात को रिपीट करनी है, ये छोड़कर ये वाले में से बनानी है। इसी बात को रिपीट करते हुए बनाइएगा। अब देखिए इसी तरीके से बनाते हुए मैं लास्ट में आ रही हूँ। देखिए ये इसकी सीधी साइड और ये उल्टी साइड है, इसका ये सीधी साइड और ये उल्टी साइड है। उल्टी उल्टी साइड एक साथ रखनी है। अब फिर देखिए इसका ऊपर एक, दो और ये तीन चेन। अब देखिए ये चेन है, इसी में से सिंगल क्रोशे बनाएंगे। फिर एक, दो, तीन चेन और फिर ये होल है, इसी में से बनाएंगे। एक, दुई और ये तीन, इस तरीके से तीन बार बनाएंगे। अब फिर एक साथ इसी बात को रिपीट करनी है आपको। फिर से देखिए इस वाले में से फिर बनाएंगे एक, दो, तीन, इस तरीके से बनानी है। फिर एक साथ इसी बात को रिपीट करते हुए बनानी है। अब एक, दो, तीन चेन, तीन चेन बनाने के बाद देखिए अब आपको ये वाले में से कनेक्ट करनी है। अब फिर तीन चेन, एक, दो, तीन चेन डालने के बाद ये वाले में से आपको बनानी है एक, दो, तीन, इस तरीके से तीन बार बनानी है। फिर एक, दो, फिर ये तीन बार बनानी है। तीन बार बनाने के बाद चार लूप है, चार लूप में एक साथ बनाएंगे। फिर चेन डालनी है, तीन चेन, एक, दो, तीन चेन। और तीन चेन डालने के बाद ये चेन है, इसी में से आपको कनेक्ट करनी है। इस तरीके से कनेक्ट करनी है। अब फिर देखिए इसी बात को रिपीट करते हुए मैं इसका जोड़ाई करती हूँ।
ये किस तरीके से बनाना है वो मैं आपको बताने जा रही हूँ।
अब देखिए
देखिए मैं।
इतनी बनाने के बाद फिर मैं ये वाले में एक ही में से तीन बार बनानी है, एक, दो और ये तीन। तीन बार बनाने के बाद अब एक साथ बनाएंगे। अब इसका ऊपर चेन, एक, दो, तीन चेन और ये चेन है, इसी में से आपको कनेक्ट करनी है इस तरीके से। फिर एक, दो, तीन। अब देखिए ये वाले में से इधर होल है, इसी में से बनानी है, एक, दो, तीन, इस तरीके से बनानी है। अब देखिए ये वाले में से फिर बनानी है आपको, एक, दो, तीन, इस तरीके से बनानी है। अब देखिए एक, दो, तीन चेन डालने के बाद ये वाले में से फिर कनेक्ट करनी है आपको। फिर एक, दो, तीन चेन। अब देखिए ये वाले में से आपको बनानी है, एक, दो और ये तीन, इस तरीके से तीन अर्थात चार बनाने के बाद चार का एक। अब देखिए इसी बात को रिपीट करते हुए बनानी है। फिर एक, दो, तीन चेन और फिर तीन चेन बनाने के बाद अब इसमें फिर तीन चेन, एक, दो, तीन चेन और इसका ऊपर वाले चेन में आपको फिर स्लिप स्टिच करनी है। इसी बात को ध्यान देते हुए बनानी है आपको। देखिए बहुत ही सुंदर और खूबसूरत बनकर आ रहा है। अब इस तरीके से एक चेन डालनी है और ये धागा कट करना है। देखिए मैं धागा कट कर चुकी हूँ, इस तरीके से खींचनी है। अब देखिए इतनी खींचने के बाद अब ये धागा आपको लॉक करनी है चेन से, आपको इस तरीके से लेना है और फिर लॉक करनी है। जितनी आपका वेस्टेज धागा है आप सारी इसी तरीके से लॉक करिएगा। मैं भी सारी इसी तरीके से लॉक करती हूँ। देखिए इतनी बनाने के बाद ये चेन से इस तरीके से धागा लॉक करते हैं, जिसकी वजह से ये खूबसूरत आए और ये मजबूत हो जाए। इसलिए आपको जितनी भी वेस्टेज धागा है इसी तरीके से लॉक करनी है।
देखिए इतनी बनाने के बाद अब आपको ये धागा कट करने हैं। देखिए बहुत ही सुंदर ये बनकर आ रहा है। आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए। और अभी तक मेरे चैनल नए हो तो प्लीज़ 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 सब्सक्राइब करिए। आज का ये खूबसूरत और आसान प्रोजेक्ट से विदा होती हूँ। फिर दूसरी अलग और खूबसूरत निटिंग का प्रोजेक्ट लेते आऊँगी। आज के लिए विदा होती हूँ। Dipa knitting चैनल, धन्यवाद।